हलो नमेश्कार कैसे हैं आप सभी आए होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे हां जी लास्ट राइम हमने कवर कर लिया था कि हम किस तरह से हमारी बाइनरी एडिशन सब्ट्रेक्शन को परफॉर्म करते हैं हम सब्ट्रेक्शन को विद्धी हैल्प ओफ वन्स हमने वो बेसिक सारा कवर कर लिया था सिंपल आज हमने देखने हैं कि हम बाइनरी मल्टिप्लिकेशन प्लस डिवीजन किस तरह से करते हैं अब अगर आपको पता हो तो हमारे जो अर्थमेटिक अगर हम मैट्स की बात करते हैं सिंपल तो हम किस तरह से हमारी मल्टिप्लिके साथ क्या कर दें से multiply it will give you result 46 कि सिंपल यह basic सा method basic सी multiplication है जो हम सब को आती है अब अगर हम बात करें हमारे binary numbers की उसमें multiplication की बात करें तो एक चीज़ हमें यहां से clear है कि हमारे पास सिर्फ या तो हम zero use कर रहे होंगे और एक one use कर रहे होंगे बिकोज हमारे पास जो binary number है वो यही दो है या तो zero है हमारे पास या फी one है इसके अलावा हम कोई भी number इसमें use नहीं कर रहे होंगे simple तो देखो binary multiplication हम किस तरह से करते है जिस तरह से आप हमारी normal multiplication करते है same as आपकी binary multiplication होती है देखो इसके लिए थोड़ी सी theory पढ़ लेते है उस process of multiplying binary number is same as that arithmetic multiplication with decimal number जिस तरह से आप हमारे simple mathematics में multiplication करते है यह same procedure उसी तरह से होते है आपके जो आपके कहां से कहां तक होते हैं, 0 to 9 आपके जो number होते हैं, वो होते हैं आपके decimal number है ना, तो हम basically जब भी हमारी arithmetic multiplication को perform करते हैं, तो उसी तरह से हम हमारी binary multiplication को भी perform करेंगी, अब इसके लिए दिखो rules देख लो, अगर आप 0 multiply 0 कर रहे हैं, तो आपको ये result 0 ही देगा है न, य बिल गिब ये result 0, ये भी आपको क्या result देगा यहाँ पे 0, यहाँ पी आपको 0 लिपने है, अगें यहाँ पे भी आपको 0 लिपने है, अगें आप 1 multiply 0 करें, इट वी लाउस्ट गिव ये result 0, सिर्फ जब आप 1 into 1 करते हैं, तब आपको क्या result मिलता है, 1 मिलता है, और ये चीज नहीं है या फिर जादर difficult नहीं है है ना फिर भी हम एक binary multiplication का example देख लेते हैं चलिए जी start करते हैं for example आपने इस number को multiply करना है with this number है ना अब आप इसे किस तरह से multiply करते हैं देखो simple multiplication method हम पढ़के आया है हमने किस तरह से करना होते हैं तो हम same वही procedure यहाँ पे multiply करेंगे देखो अगर हमें पता है one into one क्या मिलेगा आपको result मिलेगा one ठीक है again अब आप इस one की multiply करते हैं zero के साथ है ना हम अगर simple multiplication करते हैं तब भी हम इसी तरह से करते हैं जो आपका यह first number है पहले आप इस number की इन सारे digits के साथ एक एक करके क्या करेंगे multiply करेंगे सेम आप one zero zero again one one zero one again one one और फिर लास में आपको फिर one one zero क्या मिलेगा one मिलेगा फिर आप यहाँ पर multiplication का symbol रखते है इस इस यह place holder इसे हम क्या बोलते है place holder बोलते हैं अब आपने next digit की multiplication कर रहे है देखो जीरो है यहाँ पर तो आप किसी भी क्या मिलेगा zero ही मिलेगा अगेन अब अगेन आपके पास one है तो it will give you the same result as one जैसा आपको यहाँ पर result मिला था same यहाँ पर आपको result देगा तो यह हमने यहाँ पर लिग दिया जब आप इस सारे को अगर हम simple multiplication करते हैं तो हम last में सबको क्या कर देते हैं अब addition के जो rules है वो हम previous videos में पढ़के आ चुके है कि addition के जो हैं क्या rules होता है कब carry generate होता है कब नहीं होता है यह हमें पता है simple हमारी जो arithmetic addition होती है उसी तरह हमारी addition बस एक exception case क्या होते है if one plus one अगर आप करते हैं ठीक है तो it will give you result 0 यह आपको result तो 0 देता है बट यह क्या करेगा एक carry को generate कर देता है it will give you result 0 बट यह क्या करेगा आपके लिए यहाँ पे इसने क्या किया एक यह plus कर रहे है अगर आप तो आपने यहाँ पे क्या किया इसने एक carry को आपके लिए generate कर दिया simple है ना तो देखो आप हमने क्या करना है यहाँ पर इन सभी को क्या करना है plus करना है ओके हमारे पास यहाँ पर क्या है 1 है तो यहाँ पर as it is हमारे पर क्या जाएगा 1 again यहाँ पर 0 प्लस 0 करेंगे जब हम तो हमें मिलेगा यहाँ पर 0 again आपके पास यहाँ पर क्या 1 फिर again 1 plus 1 0, 1 carry generate, again 1 plus 1 आपको result मिलेगा 0, but 1 carry हो जाएगा generate, again 1 plus 1 0 और आपका ही आगया 1 carry, तो इस तरह से आप जो है बिल्कुल simple binary multiplication को perform कर सकते हैं, I hope इसमें आपको कोई भे doubt नहीं होगा, because it's same as arithmetic multiplication, next जो हमारा topic रहेगा वो होगा हमारा division, अब binary division क्या है, देखो यहाँ पे भ 0 और 1 के साथ ही क्या करने है, work करने है, simple, तो चलिए binary division start करते हैं, the binary division is much easier than the decimal division, when you remember the following division rules, देखो आपकी जो binary division होती है, वो बहुत ही जादा easy होती है, as compared to your decimal division है न, तो देखो किस तरह से, because division है, तो हम सिर्में आपी दो ही numbers ले रहे हैं, 0 and 1, क्योंकि binary है है न, आप देखो rules क्या है, इसके 1 divided by 1, it will give you the result 1 है, यह तो हमारे पास simple इस तरह से भी होता है, अगर आप arithmetic में भी 1 की divide करते हैं, 1 के साथ, तो cancellation होके यह हमें 1 ही result देदेगा है, अब 1 divided by 0, meaningless, यह हमने meaningless क्यों कहा है, अगर मैं इसे इस तरह से लिखती हूँ, 1 divided by 0, तो हमें पता है, अगर यह आपने हमेशे याद रख रही है कि अगर आपके पास denominator में 0 है, it does not matter आपके पास numerator में क्या number है, 1 है, 2 है, 5 है, 10 है, 12 है, it does not matter, but अगर आपके पास denominator में 0 है, तो it will give you a result infinity, ठीक है, वो आपको क्या देते हैं, कि infinity हो जाता है, because जब भी आपके denominator में 0 है, तो वो एक meaningless point है, because वो आपको एक accurate, एक exact, जो है, कोई भी number नहीं दे रहा है, वो आपको क्या देगा, एक infinity दे देता है, तो that's why हम अगर binary division की बात करें, तो यहाँ पे हमने directly लिग दे, it is meaningless, ठीक है, तो आपने यहाँ पे क्या कर देना, यहाँ क्या है, meaningless है, again 0 divided by 1, it will give you 0, देखो, अगर numerator में 0 है देखो, confused नहीं हो, मैंने denominator की बात किया, अगर denominator में 0 है, तो वो meaningless होगा, बट अगर numerator में 0 है, तो वो आपको क्या देगा, चाहे अब नीचे 2 हो, 4 हो, 10 हो, 10 हो, कुछ भी हो, कोई फर्ग नहीं पड़ता, वो हमें 0 ही देगा, ठीक है, next, again 0 divided by 0, देखो, यहाँ पे भी हमें क clarity अच्छे से हो, for example, आपने solve करना है, this number divided by this number, आपका एक number है, जो कि आपने 0010 से divide करना है, अच्छा, मैंने आपको एक चीज कही थी, अगर आपके left hand side में कोई भी zeros हो, वो matter नहीं करती, because number पे जो है, उसका effect नहीं पढ़ रहा है, अगर वो zeros लिखते भी हो, या नहीं भी ल left side है, ना कि right side, अगर वहीं पे आपके पास यह होता, 10, और जो आपकी double zeros है, वो इस तरफ होती, right side, तब हम इन two zeros को discard नहीं कर सकते, because तब एक number बन रहा है, thousand बन रहा है, right hand side अगर zeros है, तो वो matter करती है, but अगर left hand side है, it does not matter, तो आपने directly divide करने के लिए, यहाँ पे क्या divide करते है, for example, आप मेरे पास यहाँ पे एक number है 40, 4040, मैं इस number के आपकी divide करते हूं with number 10 के साथ, है ना, अब मुझे पते है कि अगर मैं 10 forza पी जाती हूं, तो it will give me the 40, चीक है, तो आपका जो है, यहाँ पे यह प्रोपर लिक है, कट चुक है, यहाँ पे आपका जो answer आएगा यह आएगा, यह आएगा 0 आपको, कुछ नहीं बचा, तो आपके पास जो question है, वो 4 आ गया है, ना, simple, इस तरह से करते हैं, हम simple division, but in case of binary, binary के अगर हम बात करें, तो हमने सिर्फ 1 और 0, इन 2 के साथ ही सारी game खेलनी है, है ना, तो अगर आप 10 के साथ कर रहे हैं, यहाँ पे इन 2 ही numbers के साथ सारा कुछ solve करने हैं, चलिए, let's start with this, ओके हमारे पास यहाँ पे है double one, तो हम 10 ones पे गए सबसे पहले, हमने यहाँ पे 1 लिखा, 10 ones are 10, अब minus हमें करने होता है, minus के लिए हमारे पास rules होते हैं, हमें पता होगा, देखो, minus हमारा same arithmetic वाले ही होता है, बस एक आप exception case है न, उन्हें याद रखा करो, सारे rules को याद रखने की जरूरत नहीं है, exception case यह था कि जब भी आप क्या करेंगे, 0 minus 1 करते हैं, 0 minus 1 करेंगे, तो यह आपको क्या result देता था, यह result देगा आपको 1, बट यह क्या करेगा, एक बोरो भी करेगा, चीक है, यह इस तरह से होता यह वाल आपने result जो है, याद रखने है, अब चलो start करते हैं, यहाँ पर 1 minus 0 हमारे पास 1 आ जाएगा, और हमने एक उपर से क्या लिया है, 1 को निचे ले लिया है, अब हमारे पास 11, यह नि 1 1 आ गया, 11 नी रीड करेंगे हम इसे, अब अगें हम 10 1 पर जाएगे, यहाँ पर फिर जब मैं 1 minus 0 करते हूँ, 1 यहाँ पर आएगा, आपका 1 minus 1 0, और हमने उपर से अगें 1 को ले लिया है, अब अगें 11 है, तो फिर यह वन सकी टेबल पर जाएगा, यहाँ पर 10 आएगा, अब देखो आपके पास क्या है, अब 0 को आप जो हैं लेके आए हो, अब यहाँ प आपके पास क्या है, डबल 0, तो आपको आएगा, डबल 0 है न, तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर कम्प्लीट क्या हो गया, खतम हो गया, आपने decision वाले procedure को binary division में तब तक चला के रखने, जब तक आपको end result क्या न मिल जाए, 0 न मिल जाए, है न, for example, अगर हमारे पास यह यहाँ पर क्या होता, अगर हमारे पास यहाँ पर कुछ भी number होता, जो exactly properly divide नहीं हो रहा है, तो हम decimals में जाते, ऐस तरह से करते हम arithmetic को भी, तो हमें यहाँ पर क्या करने है, तब तक चला के रखने है, जब तक हमें end result 0 न मिल जाए, तब तक आपने इसको perform करते रहना है, र चोड़ सकते, for example, आप यहाँ पर वन को नहीं चोड़ सकते, नहीं, आपने बिल्कुल 0 तक ले के आना है, I hope आपको multiplication or division का concept clear हो गया होगा, अगर आपको इसमें कोई भी डाउट है, आम उससे comment section में पूछ सकते है, thank you very much, please learning and keep growing guys, thank you very much, please like, share and subscribe our channel, thank you.